ते मैं मुझे डॉक्टर टियांका लाटकर, होमियोपतिक कांसिल्टेंट फॉम हाइदरबाद मुझे लास्ट वीडियो में पूछा था कमेंट सेक्शन में किसी ने कि आप ड्रग पिक्चर लो होमियोपतिक मेडिसिन्स के तो पहले तो मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया है कि कैसे लिखना है ड्रग पिक्चर क्योंकि कैसे लिखना है क्या expected होता है examiner's को ये मैं बताना चाहूंगी मुझे final exams में जब मैंने final year में exam दी ती तो मुझे material medica में gold medal मिला था I wanted to share that और मुझे अभी जैसे सवाल आया तो मैंने सोचा कि शायद मैं बताऊं कि मैंने कैसे लिखा था paper ताकि सभी को help हो सभी लोग अच्छा उसमें score करें and सब की मदत हो तो सबसे पहले ये वाला वीडियो मैंने बनाया है कि कैसे लिखना चाहिए आपको drug picture अब हमारी homeopathy में जब polycrest remedies के बारे में ज़्यादातर drug picture पूछा जाता है तो एक methodology है जो मैंने follow की थी जैसे आप कोई भी book उठाते हो कोई भी academic हो या फिर generally कोई novels हो जब आप उठाते हो तो आप ऐसे pages cross check करते हो कि कैसे है इसमें pictures क्या क्या है इसका writing style कैसा है इसकी language कैसी है इस book की so you try to understand की कैसे है यह और हमें ऐसी books पर अच्छी लगती है जिसमें photos हो जिसमें points अच्छे से लिखे हो और जिसकी language बहुत easy to understand हो बहुत complicated words ना हो तो यही चीज हमें follow करनी होती है paper में आप for example आपको आता है drug picture of calcarea का ठीक है for example अगर calcarea का आप लिखा आपने write a drug picture of calcarea का तो आप कैसे लिखेंगे अब introduction है जैसे हम किसी बच्चे को कोई चीज का introduction कराते है जैसे अगर उसको numbers का introduction जैसे number one number two सिखाते है तो वैसी ही हमें consider करना है हमें यह present करना है कि कैसे easily कोई भी देखे अब examiners के पास बहुत सारे questions paper आते है जैसे उनको अगर check करना है 100-500 papers तो वो ह एक line तो नहीं पढ़ेंगे तो वो overlook करेंगे कि क्या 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 लिखा है तो आपको ये चीज का बहुत ज़्यान रखना है कि आप कैसे लिख रहे हैं rather than क्या लिख रहे हैं क्या लिखना है वो सब को पता है ठीक है सभी को पता है कि क्या लिखना चाहिए paper में और knowledge आप को कितनी है, बट कैसे लिखना है, इससे आपके स्कोर्स अच्छे हो सकते हैं, जैसे कलकिरिया काप का, आप लिखो की किस से बना है, इसका founder कौन है, और what is it famous for, we prescribe this remedy for this, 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 तो ये जो है न, जैसे आपने लिखा founder कौन है, तो उसके उपर underline कुड़ो, थोड़ा gap दो और उसके बाद उनका नाम लिखो, फिर किस के लिए famous है, तो it is a very good, very well indicated remedy for those who are fat, flabby, या फिर those who are spider, those who crave for eggs, so ये सारी चीज़े नहीं लिखनी आपको, indicated क्या होता है, जैसे weak रहता है उनका constitution, तो छोटी चीज़े लो, ऐसा नहीं कि आप 10 लाइन लिखो और पूरा चिच-किच-किच-किच-किच दिखे, make it a very clear, concise and very easy to recognizable, अगर उसमें भी आपको लगता है कि ये word बहुत ज़्यादा important है, तो उस word के नीचे pencil से underline करो, और मैं पता ही क्या करती थी, कि underline भी करना है न, हाथ से नहीं करती थी, I used to use the scale, तो वो scale से इतनी सही आती है, और बाकी उपर नीचे भी नहीं होता है, it never goes in between the other words also, फिर उसके बाद होता है, spear of action, spear of action जब आप लिखते हैं, तो उसमें भी point wise लिखी है, जैसे comma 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 हमें होता है, जैसे हमें books में लिखा गया होता है कि bones पे, या फिर respiratory systems पे, या फिर female reproductive organs पे, कि comma मत लिखना, छोटे छोटे dots डालो, तीन sections बनाओ, और एक-एक dot के नीचे एक-एक system लिखो, दिखने में बहुत अच्छा दिखता है, next आता है, जैसे mind, तो mind कैसा होता है, तो mind के बारे में भी पूरा history, पूरा nature, पूरा detail में लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको वो ही important लिखना है, जो easily कोई भी पढ़ सके है, जिसको समझ में आता है कि इस remedy का core क्या है, इस remedy का क्या हो सकता है, एक attitude, ठीके, और अगर इसका attitude ऐसा होता है, जैसे, they are very emotional, or sensitive, या फिर angry, तो उस चीज को, उस word को highlight करो, चाहे underline करो, चाहे exclamatory, वो जो brackets आते हैं, वो लिखो, या फिर आप अलग से उसको, मतलब थोड़ा gap देके उसको mention करो, बट highlight करना बहुत ज़रूरी है, देन आता है कि अलग-अलग system के बारे में आपको जो भी ल अहां कहां है, यह लिख सकते हैं, और कहीं कोई system पे बहुत ज़दा अगर वो वर्क करती है, तो उसका थोड़ा अच्छे से describe करो, जैसे female reproductive organ, तो इसके उपर आप लिख सकते हैं, उनके menses कैसे होते हैं, फीमेल का leucoria अगर है क्या, तो leucoria में उसका leucoria कैसे होता है, अगर फीमेल का आगर आगया, उसमें आपको दो चीजे लिखनी है, menses भी लिखना है, और leucoria के बारे में भी लिखना है, तो उसको भी अलग-अलग, अलग-अलग लिखो, एक ही लाइन पे आप फीमेल का menses भी, फिर leucoria भी, फिर उसका delivery भी, जब डिलिवरी के टाइम उसको ज तब मत लिखो, थोड़ा-थोड़ा gap देके, एक-एक लाइन अगर छोड़ते है, या फिर एक लाइन में एक थोड़ा सा gap छोड़ते है, फिर दूसरा शुरू करते है, तो वो दिखने में, understand करने में बहुत असानी होती है, आगे आता है उसका modalities, किस चीज से उसको aggravation होत वो चीज लिखना, वो भी जब आप लिखते है, वो भी बहुत लंबा मत लिखिये, बहुत easily understandable लिखिये, ताकि you can keep yourself in the examiner's shoes, उनकी जगे पे रखके देखो, अगर आपको 100 papers check करने है, तो आप थोड़ी ना हर एक चीज, line to line पढ़ेंगे, you will not read, ठीक है, आपको एक idea जब आ पुशिश कर रहे हो कि मुझे इससे क्या बताना है आपको, और किसी को भी वो समझ आ जाए, उसे ये ब्रायोनिया है, ये आर्सनिक है, ये कैलकेरिया है, और दिखने के बाद जो आप clear writing करते है, तो examiner भी खुश होता है, वो खुशी से, वो समझ से, वो जो clarity आप रखते ह हो, वो answer presentation में, तो उसी से आपको जादा marks अच्छे मिलते है, तो ये था कि मैं बताना चाहती थी कि मैंने कैसे लिखा था, so I believe कि अगर ये चीज आप भी follow करते है, writing अच्छी रखते है, presentation अच्छा रखते है, और writing points जो है, point to point अब mention जब करना है, तो अच्छे से present करते हो, ना की complex बहुत जादा लिख लिख के, 10-20 लाइन से की पैरा में लिख के, आप जब clarity रखते हो, आपकी writing में, तो वो attract करता है examiner को, और it'll fetch you more marks, more good numbers in your exam paper, so this is what I did for my examination, I hope it'll help you also, आप जितना हो सके, आपके दोस्तों के साथ ये जरूर शेर कीजिए, ताकि उनकी भी मदद हो, और आगे से episode में, I am going to take all the drug pictures, और इसमें core भी I will take, because mind method which I follow, so उसमें core भी बताऊंगी, and then इसका sphere of action, other systems पे कैसी काम होता है, वो हम लोग mind and body connect करके सिखाएंगे, so आप like कीजिए और comment कीजिए और भी आपको कोई suggestions है तो, and definitely share कीजिए आपके doctors, जो friends है, जो अभी write करने वाले exams, आपके exam के लिए ये बहुत जादा help होने वाली है, and do subscribe to the channel, so that you will get the new updates about the channel, about the new launch of the videos on your phone, so take care, stay healthy, stay fit with Dr. Priyanka Latkar, The Home Your Life. र्भान